बच्चों की नाक बहुत बहती है, बार बार सर्दी होती है, बार बार जुकाम होता है, बागबटी जी कहते हैं कि नाक बह रही हो, सर्दी बहुत हो, जुकाम बहुत हो, तो गोमूतर तो नहीं कहा उन्होंने, गोगरत कहा, गोगरत मने गाय का घी, एक एक मून नाक में डाल प्लेनी है, रात को एक एक बून गाय का घी नाक में डाल के सो जाओ, बहुत गहरी नीद आएगे, आपको खराटे बंद करने हैं, बहुत लोगों को खराटे आते हैं, रात को सोते समय, सोने वाला तो नहीं जानता, पड़ोसी जानता है कि क्या तकलिफ होती है, तो जिनको भ खराटे बहुत आते हैं, उनके लिए बहुत अच्छी दवा में बता के जा रहा हूं, गाय का घी एक एक मून नाक में डाल लो, तीन दिन बात, चौथे दिन से खराटे बिलकुल बंद हो जाएं, इसमूत एकदम आपकी नीद हो जाएं, तो गाय के घीका भी उप्योग है औशदी के रूप में गोम उत्रका, अब आता हूं, बाल जड़ते हैं बहुत, बहुत सारी बहने शिकायत करती हैं, बाल जड़ रहें, तो गाय के दूद का दही बनाओ, दही को तावे के बरतन में रख दो, पांच-छे दिन रखा रहने दो, फिर हरा हरा हो जाएगा, फि नहीं बहनों ने तो मुझे बता, राजी भाई हमने तो एक ही बार किया था, उतने में भी बंद हो गए, अच्छा, बविश्य में बाल ना तूटें, अच्छे रहें, दुरुस्त रहें, तंदुरुस्त रहें, तो महिने में एक बार या नहीं तो महिने में दो बार गाय क के मूतर से बाल दोलो, बहुत अच्छा कंडिशनर है, नैचुरल ओर्गेनिक कंडिशनर है गाई का मूतर, तो जैसे आप कंडिशनर यूज करते हैं उसकी जगे गूमूतर यूज, कैसे करें, गाई के मूतर में थोड़ा पानी मिला दे न और जैसे conditioner यूज़ करते हैं वैसे कर लें और आगे बढ़ता हूँ बच्चों की पसलियां बहुत तकलीफ की स्थिती में हो बच्चों की आप कई बार महसूस करते हैं ना उनको बलगम जमा हो गया कफ जमा हो गया तो ऐसे बच्चों को एक चमच गो मूतर पिला दो एक ही दिन के बाद वो सारा कफ उतर जाएगा आपको पीना है तो आप भी पीलो आदा कप तक पी सकते हैं फिर उसके बाद मूतर पिंड के जितने भी रोग हैं मूतर पिंड के रोग आप सब समझते हैं किड्नी के फेलियर के और किड्नी के तकलीफ के यह सब में बहुँ अच्छी दवाइ गो मुतर उपयोग करो गाय का मुतर आदा कब kidney failure के सब cases में आप उपयोग कर सकते मूत्र के कोई भी रोग में उपयोग कर सकते जैसे पेशाब थोड़ा थोड़ा आता है गो मूत्र पीना शुरू करो खुल के आएगा पेशाब में जलन होती है गो मूत्र पीना शुरू करो जलन बन पेशाब कई बार लाल रंका आता है गो मूत्र पीना शुरू करो नॉर्मल कलर होगा मूत्र के लगबग 22-23 रोग इसके ले गो मूत्र से ठीक होते है फिर आपको कबजियत बहुत है कबजियत पेट साफ नहीं हो रहा है तीन दिन गो मूत्र पी लो आदा आदा कप चौते दिन से एकदम पेट साफ हो एकदम पेट साफ हो फिर आपके शरीर में बीसियों रोग हैं वात के कफ के पित्त के आप उसमें उप्योग कर सकते हैं पित्त के रोगों के बारे में बागबट जी की एक बात याद रखना कि गोमूत्र पित्त के रोगी जब भी लें तो वो घी का उपयोग जादा करें पित्त के रोगी पित्त के रोगी आप समझतें गैस बन रही है ये लोग अगर गोमूत्र पियें पित्त ठीक करने के लिए तो घी जादा खाएं बस इतना ही निवेदन है उनका बाकी बात और कफ वाले तो कुछ भी करें तो बाल में उप्योगी शरीर में गोमूत्र की मालिश करो आप तो आपकी तुचा पर जितने भी सफेद सफेद धब्बे हैं न सब चले जाएं आपकों के नीचे डार्क सर्किल है रोज सुबह ऐसे ऐसे गोमूत्र लगा लिया करो डार्क सर्किल चले जाएंगे आप खाज हो गई, खुजली हो गई, एक्जीमा हो गया थोड़ा मालिश कर लो, सब खतम हो जाएंगे तो ये गाय का मूत्र अद्बुत है अब इस गोमूत्र को ज्यादा आज के समय में लोगों ने उपयोग करने के लिए एक टेक्निक डवलप की है कि प्योर गोमूत्र मिले तो वैसे सबसे अच्छा होता है